So hello friends, welcome back to another new video. तो MHT-CET की registration and application form filling process शुरू हो चुकी है। इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ कि कैसे आपको अपना रजिस्ट्रेशन करना है एंड कैसे आपको अपना पूरा जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिल करना है। तो जो भी स्टूडेंट्स इंजीनियरिंग, फार्मेसी या फिर एग्रीकल्चर कोर्सेज में एडमिशन चाहते हैं उन्हें गाइस ये जो फॉर्म है वो फिल करना होगा। तो चलिए गाइस देखते हैं कि कैसे हमें अपना पूरा जो फॉर्म है वो फिल करना है। तो सबसे पहले गाइस आपको आ जाना है MHT-CET की Official Website पर और इसकी जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इस पर क्लिक करते ही आप यहाँ पे आ जाओगे। यहाँ पे आने के बाद गाइस सबसे पहले आपको क्लिक कर देना है न्यू रजिस्ट्रेशन की बटन पे। इस पर क्लिक करते गाइस यहाँ पे आपको सारी जो इंस्ट्रक्शंस है वो देखने को मिल जाएगी। जो भी स्टूडेंट्स कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उन्हें सिक्स हंड्रेड रुपीज़ जो फ़ी है वो पे करना पड़ेगा फॉर्म फिलिंग के लिए। एंड जो स्टूडेंट्स ओपन या फिर आउट ऑफ महाराष्ट्र से बिलोंग करते हैं उन्हें eight hundred rupees application form fee जो है वो पे करनी होगी। सारी इंस्ट्रक्शंस पढ़ने के बाद आपको क्लिक कर लेना है एक्सेप्ट एंड प्रोसीड पे। इस पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे आपको सबसे पहले तो अपनी जो पर्सनल डिटेल्स है वो फिल करना है। पर्सनल डिटेल्स में सबसे पहले आपका अपना फुल नेम डालना है। टेंथ के मार्कशीट पे जैसे ही आपका पूरा नाम होगा सेम वैसे ही आपको यहाँ पे जो है वो फिल कर देना है। फिर father's name, mother's name, gender डाल देना है। एंड नेक्स्ट है गाइस बहुत इंपॉर्टेंट जो कि है डेट ऑफ बर्थ। आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे डालना है और सही सही डालना है क्योंकि ये डेट ऑफ बर्थ फिर एडमिट कार्ड पे भी आती है, तो इसमें बिल्कुल भी जो मिस्टेक है वो मत करना। फिर रिलीजन, एनुअल इनकम, नेशनलिटी ये फिल कर देना है। फिर नेक्स्ट है guys permanent address. Permanent address में आपको अपना एड्रेस फिल कर देना है। एंड एड्रेस को ट्राई करना दो या फिर तीन लाइन में भरो क्योंकि यहाँ पे दो बॉक्सेस जो है वो मैंडेटरी है, तो थोड़ा कट कट करके जो है वो एड्रेस यहाँ पे फिल कर देना। फिर state, district, taluka and village जो है फिल करना है एंड पिन कोड जो है वो डाल देना है। अगर आपका करस्पॉन्डेंस एड्रेस परमानेंट एड्रेस से सेम है तो इस पर डायरेक्ट क्लिक कर देना है, या फिर डिफरेंट एड्रेस है तो यहाँ पे वो एड्रेस जो है वो आप फिल कर सकते हो। एड्रेस फिल करने के बाद फिर यहाँ पे आपको डालना है अपना mobile number and email address. Mobile number and email address ऐसा डालना जो कि आपके पास हो, क्योंकि जैसे ही आप mobile number and email address डालोगे तो फिर कुछ टाइम बाद आपको वहाँ पे ओटीपी आता है। तो ओटीपी आने के लिए मोबाइल नंबर भी ऐसा डालना जो आपको शुरू हो और आपके पास हो, एंड ईमेल भी ऐसा डालना जिसका पासवर्ड वगैरह पता हो, ताकि ओटीपी देखने में कोई भी जो प्रॉब्लम है वो ना हो। फिर इसके बाद गाइज यहाँ पे आपको एक जो पासवर्ड है वो सेट कर देना है। पासवर्ड एट टू थर्टीन कैरेक्टर्स के बीच में जो है वो रहना चाहिए। कैपिटल लेटर, स्मॉल लेटर्स और जो नंबर्स एंड स्पेशल साइन है उसमें रहने चाहिए पासवर्ड में। सेम पासवर्ड को कंफर्म कर देना है। एंड यहाँ पे फिर आपको जो पिन है, सिक्योरिटी पिन जो कि यहाँ पे मैं नीचे दिया हुआ है, ये जो है वो इस बॉक्स में फिल कर देना है। एंड सेव एंड प्रोसीड की बटन पे जो है गाइज वो हमें कर देना है क्लिक। जैसे इस पर हम क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पे एक जो ओटीपी है वो आएगा, वो ओटीपी आपको इस बॉक्स पे डालना है। साथ ही में आपको एक जो ओटीपी है वो ईमेल एड्रेस पे भी आएगा, वो भी आपको फिर जो है वो वेरीफाई ओटीपी करने के बाद एक ईमेल वाला ओटीपी आएगा, वो बॉक्स में डाल के जो है वो सेव एंड प्रोसीड पे जो है वो कर देना है क्लिक।
इसके बाद गाइस जैसे आप सेव एंड प्रोसीड करोगे ओटीपी डालने के बाद, तो आपको अपना जो एप्लीकेशन नंबर है वो देखने को मिल जाएगा। साथ ही में आपको एक मेल एंड जो टेक्स्ट मैसेज है वो भी आएगा, जिसमें आपको पता चलेगा कि आपका एप्लीकेशन नंबर आ गया है, ठीक है। तो एप्लीकेशन नंबर आते ही आपको क्लिक कर देना है proceed to complete application form के इस बटन पे क्लिक। इस पे क्लिक करते ही गाइस यहाँ पे आपको अपना एप्लीकेशन नंबर डालना होगा एंड यहाँ पे आपको पासवर्ड डालना होगा एंड साइन इन के बटन पे जो है वो कर देना होगा क्लिक। इस पर क्लिक करते ही आपको कुछ ऐसा जो इंटरफेस है वो देखने को मिल जाएगा। तो हमारी जो फर्स्ट स्टेप है वो कंप्लीट हो चुकी है, जो कि थी रजिस्ट्रेशन एंड पर्सनल डिटेल्स की, ठीक है। अभी हमें करना है इस बाकी सारी जो स्टेप्स है उनको कंप्लीट। अभी यहाँ पे हमें सारे जो स्टेप्स है वो इनकम्प्लीट देखने को मिल रही है, तो इन्हें अभी हम करेंगे गाइस कंप्लीट। तो ये स्टेप्स कंप्लीट करने के लिए गाइस सबसे पहले तो जो सेकंड स्टेप है डोमिसाइल एंड कैटेगरी डिटेल्स, यहाँ पे इनकम्प्लीट के बटन पे हम जो है वो क्लिक कर देंगे। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमें domicile and category details fill करने के जो ऑप्शन है वो आएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है, are you domiciled in the state of Maharashtra, ठीक है, क्या आपके पास महाराष्ट्र का डोमिसाइल है, ठीक है। तो अगर आपके पास है तो येस पे क्लिक कर लेना, अगर आपके पास नहीं है तो नो पे क्लिक करना, ठीक है। फिर यहाँ पे आपको are you person with disability, इसका जो ऑप्शन है वो मिलेगा। अगर डिसेबल हो तो येस, नहीं हो तो नो पे क्लिक कर देना, ठीक है। अब जो पहला ऑप्शन है गाइस, इसमें आपको काफ़ी सारे डिफरेंट डिफरेंट जो चीज़ है वो देखने को मिलेगी अकॉर्डिंग टू कैटेगरी, ठीक है। तो इसके ऊपर मैं और थोड़ी जो डिटेल में इन्फॉर्मेशन है वो आपको दे देता हूँ। अगर आप डोमिसाइल पे येस क्लिक करते हो और येस जैसे ही आप क्लिक करोगे तो वहाँ पे फिर आपको कैटेगरी डिटेल्स के जो ऑप्शंस है वो आएंगे, ठीक है। कैटेगरी डिटेल्स में अगर आप ओपन डालते हो, अगर आप ओपन कैटेगरी से हो गए तो ओपन डालोगे तो यहाँ पे आपका अपना जो इनकम है वो देखने मिलेगा। साथ ही में यहाँ पे आपको पूछा जाएगा कि do you want to apply for EWS, ठीक है। अगर आप ओपन डालते हो तो यहाँ पे आपको EWS के लिए पूछा जाएगा कि क्या आपको EWS के लिए अप्लाई करना है या फिर नहीं, ठीक है। तो वैसे आपको यहाँ पे येस या फिर जो नो है वो सिलेक्ट कर देना है, ठीक है। अगर यहाँ पे ओबीसी की ओपन के जगह आप ओबीसी, एससी या फिर कोई भी अदर कैटेगरी डालते हो जैसे एनटी वगैरह, तो अगर आप कैटेगरी आप डालोगे तो यहाँ पे फिर आपको caste certificate, caste validity certificate, इन सारी सर्टिफिकेट्स के बारे में जो है वो पूछा जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड नहीं करना है, बस स्टेटस बताना है कि आपके पास अवेलेबल है नहीं है या फिर आपने अप्लाई किया है, ठीक है। तो जैसे मैंने यहाँ पे फिर ओबीसी डाला तो मुझे पूछा गया do you possess caste certificate, तो यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन आएंगे, available, not available and applied but not receive, ठीक है। तो उसमें से जो भी स्टेटस होगा वो आपको यहाँ पे जो है वो डालना है। फिर यहाँ पे आपको कास्ट वैलिडिटी पूछा जाएगा एंड ओबीसी कैटेगरी को एक नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट भी लगता है, ठीक है। तो वो भी यहाँ पे आपको जो है वो पूछा जाएगा और उसकी जो वैलिडिटी है वो भी यहाँ पे दी हुई है, ठीक है। इस बार सीईटी सेल ने एक चीज़ अच्छी की है कि जो भी कैटेगरी हम यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं उससे रिलेटेड जो भी डॉक्यूमेंट्स हमें एडमिशन के टाइम लगेंगे वो सारे डॉक्यूमेंट्स जो है वो हमें यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। अभी डॉक्यूमेंट्स अपलोड नहीं करना है, बस स्टेटस बताना है, बट जब रिजल्ट लग जाएगा उसके बाद एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट होगी तो वहाँ पे हमें डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सारी जो चीज़ें वो देखने को मिल जाएगी एंड फिर ये सारी चीज़ें फिल करने के बाद आपको क्लिक कर लेना है सेव एंड प्रोसीड पे, ठीक है।
इस पर क्लिक करने के बाद सपोज़ अगर आपने डोमिसाइल को नो कर दिया, ऐसे भी कुछ स्टूडेंट्स होंगे जो नो करेंगे, तो अगर आप नो पे क्लिक करते हो तो आपको कुछ नहीं पूछा जाएगा, आप डायरेक्ट फिर डिसेबिलिटी स्टेट डिसेबिलिटी का जो स्टेटस है वो बता देना एंड सेव एंड प्रोसीड पे जो है वो कर देना है क्लिक। अगर कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी होंगे जिनके पास कुछ डॉक्यूमेंट्स नहीं होंगे तो आपके क्वेश्चन हो सकते हैं कि अगर हमारे पास ये डॉक्यूमेंट नहीं है तो क्या हम एग्जामिनेशन नहीं दे पाएंगे। तो अभी ऐसा कुछ नहीं है, अगर आपके पास डॉक्यूमेंट नहीं भी है तो अप्लाई कर देना, ठीक है, आप एग्जामिनेशन जो है वो दे सकते हो, ठीक है। तो ऐसा कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो ये स्टेप सेव एंड प्रोसीड कर देना। फिर नेक्स्ट स्टेप है गाइस क्वालिफिकेशन डिटेल्स। क्वालिफिकेशन डिटेल्स में सबसे पहले आपको टेंथ की डिटेल्स डालना है एंड फिर ट्वेल्थ की डिटेल्स डालना है। तो पहले आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है, टेंथ आपने पास किया यस, फिर जो भी बोर्ड होगा, जैसे मेरा महाराष्ट्र बोर्ड था, फिर कितने परसेंटेज थे वो सारी डिटेल्स यहाँ पे डालना है। फिर ट्वेल्थ की डिटेल्स भी सेम यहाँ पे ऐसी आपको जो है वो फिल कर देना है एंड सेव एंड प्रोसीड पे जो है वो कर देना है क्लिक। इस पर क्लिक करने के बाद गाइस सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि ये है, जो कि है गाइस आप देख सकते हो MHT-CET 2023 examination details, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे पूछा है select subject group of MHT-CET 2023, आपको कौन से सब्जेक्ट की जो एग्जामिनेशन है वो देनी है, वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो कितने ऑप्शन है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो कुल मिला के यहाँ पे तीन ऑप्शन है। पहला है गाइस PCB, दूसरा है गाइस PCM and तीसरा है बोथ PCM and PCB। अगर आपको PCM की एग्जामिनेशन देना है तो आप PCM को चूज़ करो, अगर आपको PCB की एग्जामिनेशन देना है तो PCB choose करो, अगर आपको दोनों एग्जामिनेशन देना है तो बोथ PCM and PCB के ऑप्शन को जो है गाइस वो आपको चूज़ करना है, ठीक है। इसमें मिस्टेक मत करना, नहीं तो कुछ स्टूडेंट्स को PCM देना होता है वो PCB choose कर लेते हैं, तो ध्यान से ये जो फॉर्म है वो भरना, ठीक है। और नेट कैफ़े वगैरह पे अगर आप जाते हो तो ध्यान से देखना, वो कुछ भी भर देते हैं जिससे आपको आगे जाके जो है वो प्रॉब्लम हो सकता है, ठीक है। तो इस पर थोड़ा ध्यान रखना। तो जैसे मैंने यहाँ पे PCM choose कर लिया, PCM choose करने के बाद फिर यहाँ पे आपको लैंग्वेज सिलेक्ट करना है कि कौन से लैंग्वेज में आपको जो पेपर है वो आना चाहिए, ठीक है। कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जिन्हें इंग्लिश लैंग्वेज में जो पेपर है वो देखना, मतलब जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो कौन से लैंग्वेज में आपको चाहिए, इंग्लिश चाहिए, हिंदी चाहिए या फिर उर्दू। यहाँ पे तीन ऑप्शन है, इंग्लिश, मराठी एंड उर्दू, ठीक है। तो मुझे तो इंग्लिश वाला चाहिए तो मैंने इंग्लिश पे क्लिक कर दिया। अगर आपको मराठी वाला चाहिए तो मराठी, उर्दू वाला चाहिए होगा तो उर्दू, ठीक है। जो भी आपकी प्रेफर्ड लैंग्वेज होगी वो, ठीक है, तो वो चूज़ कर लेना। फिर नेक्स्ट है गाइस आपका specify preference for MHT-CET examination centre, आपको एग्जाम का सेंटर कहाँ पे चाहिए, कहाँ पे जाके आपको एग्जाम देना है। तो उसके लिए गाइस यहाँ पे हमें कुछ इतने ऑप्शंस देखने को मिलते हैं, बिहार, छत्तीसगढ़, दिल्ली, गुजरात, झारखंड, कर्नाटक, कर्नाटका, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान, उत्तर प्रदेश एंड तेलंगाना, ठीक है। तो इसमें से जो भी आपको सेंटर चाहिए होगा वो चूज़ कर सकते हो। सबसे पहले तो यहाँ पे आपको चूज़ कर लेना है जो भी आपको चाहिए। तो जैसे मैं महाराष्ट्र में रहता हूँ तो मैं यहाँ पे जो स्टेट है वो महाराष्ट्र चूज़ कर लूँगा। महाराष्ट्र चूज़ करने के बाद जहाँ पे मैं रहता हूँ उसके आसपास जो सेंटर प्रेफरेंस है वो मैं दूंगा। और मैक्सिमम गाइज ऐसा ही होता है, जो हमारा फर्स्ट प्रेफरेंस होता है वही वही वहाँ में हमें जो सेंटर है वो मिलता है, ठीक है। तो जैसे मैं नागपुर में रहता हूँ तो मैंने पहला जो प्रेफरेंस है वो नागपुर डाल दिया, सेकंड प्रेफरेंस फिर मैंने यहाँ पे अमरावती डाल दिया, फिर चंद्रपुर एंड फिर भंडारा, ठीक है। तो जैसे जहाँ पे आप रहते हो उसी के अकॉर्डिंग आपको प्रेफरेंस देना है एंड जो फर्स्ट प्रेफरेंस होता है गाइस मेनली वही जो है वो मिलता है, तो फर्स्ट प्रेफरेंस जो है वो ध्यान से डालना। सेंटर प्रेफरेंस डालने के बाद गाइस आपको सेव एंड प्रोसीड पे जो है वो क्लिक कर देना है। इतना सब कुछ बताने के बाद भी काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जिन्हें चीज़ें नहीं समझ में आती है या फिर जिनसे मिस्टेक होती है। कुछ स्टूडेंट ऐसे भी होते हैं जो नेट कैफ़े में जाते हैं और उनके द्वारा भी मिस्टेक हो जाती है। तो इन्हीं चीज़ों को अवॉइड करने के लिए गाइस हमने एक जो प्रोग्राम है वो लॉन्च किया है जिसमें हम आपका रजिस्ट्रेशन एंड एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो फिल करके देंगे। हमारी जो टीम है वो आपका पूरा जो फॉर्म है वो फिल कर दे के देंगे। आपसे पर्सनली जो कॉन्टैक्ट है वो किया जाएगा और सारी डिटेल्स लेके आपका अपना जो फॉर्म है वो फिल किया जाएगा। इसमें गाइस कोई भी जो आपकी पर्सनल डिटेल्स है वो शेयर नहीं की जाएगी और गारंटी रहेगा कि आपका कोई भी जो मिस्टेक है वो नहीं होगा और सही से आपका पूरा जो फॉर्म है वो फिल करके दिया जाएगा। तो अगर आपको भी ऐसा लगता है कि हम फॉर्म फिल नहीं कर पाते या फिर हमारे पास लैपटॉप या फिर डेस्कटॉप नहीं है एंड नेट कैफ़े में मिस्टेक वगैरह हो सकती है, तो आप इसके लिए जो है वो रजिस्टर कर सकते हो। आपका पूरा जो फॉर्म है वो हमारे द्वारा जो है वो फिल करके दिया जाएगा, ठीक है। तो इसकी जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ये स्पेशली सभी के लिए नहीं है, जिन स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम आता है या फिर जिनको फिल नहीं करना होता है या फिर जहाँ पे कंप्यूटर्स वगैरह नहीं है उनके लिए है। तो अगर आपको नहीं जमता है तो आप इसके लिए जो है वो रजिस्टर कर सकते हो, ठीक है। तो अब चलिए बढ़ते गए नेक्स्ट स्टेप की ओर। नेक्स्ट स्टेप है गाइस यहाँ पे अपलोड फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर। तो फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड करने के लिए पहले तो सिलेक्ट ऑप्शन पे जो है वो आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको फोटो पे जो है वो क्लिक कर लेना है। फिर ऐसा कुछ ओपन होगा, यहाँ पे आपको ओपन की बटन पे जो है वो क्लिक कर देना है। एक पूरा डेस्कटॉप में आएगा ब्राउज वगैरह, तो वहाँ पे आपको अपनी जो फोटो है वो सिलेक्ट कर लेना है एंड अपलोड की बटन पे जो है गाइस वो कर देना है क्लिक, ठीक है। तो फोटो अपलोड हो जाएगी। फोटो अपलोड होने के बाद फिर यहाँ पे डाउन एरो पे क्लिक करने के बाद सिग्नेचर सिलेक्ट कर देना और उसी प्रकार सिग्नेचर भी जो है वो अपलोड कर देना है एंड फिर सेव एंड प्रोसीड के बटन पे जो है वो कर देना है क्लिक। इस पर क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पे आपको एक जो आइडेंटिटी प्रूफ है इसका एक जो डॉक्यूमेंट है वो अपलोड करना होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सिलेक्ट डॉक्यूमेंट पे क्लिक करना है। कौन से डॉक्यूमेंट्स आप अपलोड कर सकते हो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो आप पैन कार्ड, पासपोर्ट या फिर permanent driving licence, voters ID, Aadhaar card, ये सारे जो डॉक्यूमेंट्स है वो अपलोड कर सकते हो। इनमें से कोई भी एक जो डॉक्यूमेंट है वो अपलोड करना है। स्पेशली मैक्सिमम स्टूडेंट्स के पास आधार कार्ड होगा तो ट्राई करना आधार कार्ड अपलोड कर दो, ठीक है। तो कोई भी एक डॉक्यूमेंट इनमें से आप चूज़ जो है वो कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे पैन कार्ड चूज़ किया है। तो पैन कार्ड यहाँ पे चूज़ करने के बाद अपलोड का एरो यहाँ पे आएगा, उस एरो पे क्लिक करके आपको अपना जो डॉक्यूमेंट है वो अपलोड कर देना है एंड सेव एंड प्रोसीड पे जो है वो कर देना है क्लिक। इस पर क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पे आपको अपनी सारी जो डिटेल्स है वो देखने को मिल जाएगी। ये डिटेल्स ध्यान से एक बार चेक कर लेना, क्योंकि इसके बाद जब आप पेमेंट करोगे तो फिर आप जो है वो फॉर्म को जो है वो एडिट नहीं कर पाओगे। तो यहाँ पे आपको सारी जो डिटेल्स है वो अच्छे से चेक कर लेना है। डिटेल्स चेक करने के बाद फिर यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है and I have read all important instructions पे क्लिक कर देना है एंड प्रोसीड फॉर पेमेंट के बटन पे जो है वो कर देना है क्लिक। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे डायलॉग बॉक्स आएगा, येस पे क्लिक करना है।
फिर यहाँ पे पेमेंट का आएगा, तो मेरी ओबीसी कैटेगरी है तो मुझे यहाँ पे बस सिक्स हंड्रेड रुपीज़ पे करना है। यहाँ पे सिलेक्ट के बटन पे मैं क्लिक करूँगा, प्रोसीड टू पेमेंट। इस पर क्लिक करने के बाद रेजर पे का ऑप्शन आएगा, I agree terms and condition and proceed पे क्लिक कर देना है। फिर कुछ ऐसा आएगा, तो यहाँ पे आपको यूपीआई, नेट बैंकिंग सारे ऑप्शंस मिलेंगे। तो मैं यूपीआई फ़ोनपे पे क्लिक किया हूँ, ठीक है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे अपनी यूपीआई आईडी डाल देना, पे नाउ पे क्लिक कर देना, आपका जो पेमेंट है वो हो जाएगा। पेमेंट होने के बाद यहाँ पे आपको प्रिंट applicationform के जो बटन है वो मिलेगी, इस पर क्लिक कर लेना है और आपको अपना जो applicationform है वो प्रिंट करना है और सेव कर देना है, ठीक है। तो इसी प्रकार गाइस आपको अपना पूरा जो applicationform है वो फिल कर देना है। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, बस जो बेसिक मिस्टेक्स है वो मत करना, ठीक है। जैसे डेट ऑफ बर्थ, अपने नाम की स्पेलिंग में मिस्टेक और भी बाकी सारी चीज़ें। बाकी फॉर्म फिलिंग प्रोसेस जो है वो बहुत ही ईजी है, ठीक है। ईजिली आप फॉर्म भर सकते हो। अगर कोई भी प्रॉब्लम आता है तो आप रजिस्टर कर सकते हो, इसके लिए हम आपको पूरा जो फॉर्म है वो फिल कर देंगे और कोई भी जो मिस्टेक है वो नहीं होगी, ठीक है। इसके अलावा गाइज MHT-CET से रिलेटेड कोई भी अगर अपडेट्स आएंगे तो सारे जो अपडेट्स है वो आपको टाइम पे मिल जाएंगे मेरे चैनल पे। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जोर से दबा देना ताकि आपको टाइम टू टाइम सारे जो अपडेट्स है वो मिलते रहे। तो मिलते हैं गाइज ऐसी और एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो में।